Friends hi how are you कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका मेरे इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और अभी आज देखिए मैं अपना ब्लॉग शुरू कर रही हूँ मॉर्निंग में। मैं जस्ट सो के उठने के बाद मैंने चाय वगैरह सब पी ली है और अभी वो नाइट ड्यूटी से आए हैं तो वो अभी सो रहे हैं। मैं प्रीशु अभी बालकनी में हम दोनों बैठे हुए हैं। बालकनी में धूप आ रही है। मैं प्रीशु को अभी दिखाती हूँ आप लोगों को, देखिए। ये प्रीशु यहाँ बैठी है, एप्पल खा रही है और मैं यहाँ पे ये देखिए प्रीशु को मैंने एप्पल दिया हुआ है और ये हमेशा ना इसी के प्लेट के पास भाग भाग के आती है। तो मैं इसको यहाँ रख देती हूँ। तो प्रीशु, कैसा लगा एप्पल? और अभी ये देखिए मेरे पास ही आने की कोशिश कर रही है। अभी मैंने यहाँ पे चारपाई भी डाली हुई है। तो ये देखिए प्रीशु को यहाँ पर ये देखिए, ये अभी गिरते गिरते बची है। इधर आ जा। यस। तो अभी बाहर ना ये सब ऐसे कबूतर वगैरह देखती रहती है। तो अभी मैं चलती जल्दी से मेथी साफ़ कर लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने ना रूम में ये रखा हुआ है। तो आज मैं इसी का सब्ज़ी बनाऊंगी। तो अभी फ़िलहाल मैं इसको ले आती हूँ और यहाँ पर ना मैंने आ, ये सूप देखिए ये भी नीचे गिर गया है, तो मैं इसी में अभी रखूँगी सारा साफ़ करके। तो चलिए मैं यहाँ बैठती हूँ, ये साफ़ करती हूँ, फिर आप लोगों को दिखाती हूँ। तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कि अभी ना बहुत ही अच्छा मौसम हो रहा है और धूप ना बहुत ज़्यादा तेज़ भी नहीं है, बहुत कम भी नहीं है, इतना है कि हम आराम से धूप में बैठ सकते हैं। और धूप में ना काफ़ी अच्छा लगता है बैठने में और कम से कम तीन चार घंटे तो हम डेली धूप में बैठते ही हैं। अगर धूप बहुत ज़्यादा तेज़ है तो थोड़ी देर ही बैठते हैं, बट आज धूप देखने से ना आपको लग रहा होगा कि इतनी ज़्यादा नहीं है, नॉर्मल है, क्योंकि प्रीशु भी ना बहुत तेज़ धूप में ये भी बैठती नहीं है और बहुत ज़्यादा रोने लगती है। और अगर मतलब इसको लगता है ना कि धूप में बहुत ज़्यादा इसको गर्मी लग रही है, अभी जैसे इसने जर्सी स्वेटर सब पहना हुआ है, तो अभी मैं इसका इसको रिमूव करूँगी क्योंकि ना अभी तुरंत आके मैंने इसको बैठाया है, तो अभी मैं एकदम से इसके कपड़े नहीं निकालूंगी। थोड़ा सा ये थोड़ा नॉर्मल हो जाएगी, उसके बाद मैं इसके कपड़े निकाल दूंगी, क्योंकि ना अभी क्या है कि इसको बहुत ज़्यादा मतलब मुझे लगता है कि एकदम से कपड़े निकालूंगी तो इसको हवा लगने का या छोटे बच्चे को होता है थोड़ा ठंड एकदम से लग जाती है। तो अभी ये रूम से आई है, थोड़ा सा अभी इसको नॉर्मल होगी तो फिर मैं इसकी जर्सी स्वेटर सब उतार दूंगी, क्योंकि अभी ना धूप ज़्यादा तेज़ तो नहीं है, ज़्यादा तेज़ में तो ये खुद भी नहीं बैठती है। और अभी मैं भी आराम से मतलब ये अपना काम कर लूँगी, क्योंकि जो मेथी है ना अभी सीज़न में बहुत अच्छी आ रही है और मेथी खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। अगर इसकी सूखी सब्ज़ी बनाई जाए तो वो भी ज़्यादा अच्छी लगती है। और सीज़न में ना ये काफ़ी सस्ती भी आती है और मैं हर वीक मतलब बनाती ही हूँ। और सबसे ज़्यादा तो मैं मेथी और बथुआ ये सब मैं बनाती हूँ। और अभी बीच बीच में क्या हो रहा था ना, प्रीशु किसी को भी देख के ज़ोर ज़ोर से मतलब आवाज़ लगाने लगती है, चिल्लाने लगती है, तो मुझे भी देखना पड़ता है पता नहीं किसे बुला रही है, या किसी बच्चे को देख लेती है, या नीचे कभी स्ट्रीट डॉग जो होते हैं उनको देख लेती है, या बहुत सारे आसपास ना ये बर्ड्स वगैरह जैसे कबूतर वगैरह, सबसे ज़्यादा एक कबूतर को ही देखती है बैठ के।
तो अभी इसको इतना उतना मतलब पता नहीं है, तो जब इसको थोड़ा पता चलेगा तभी इतना नहीं चिल्लाएगी, लेकिन अभी ना कुछ भी अगर होता है तो ये बार बार उसको देख के चिल्लाती है। तो मैंने अभी यहाँ पर ना थोड़ा सा इसको मतलब इसको फ्री करके छोड़ देती हूँ ताकि ना ये आराम से अपना खड़ी होके देखती रहती है, क्योंकि यहाँ पर ना आप देख सकते हैं ये गिरने का कोई डर नहीं है। नीचे चारपाई है और ये इसकी हाइट से ना थोड़ा सा ज़्यादा है जो ग्रिल लगी है, तो ये आराम से खड़े होके देख लेती है। बट इसका जो सबसे मेजर जो मुझे डर लगता है ना वो ये लगता है कि इसके पास ना चारपाई पे मैं कोई भी सामान नहीं रखती, अगर कुछ भी मैं सामान रखूँगी ना तो ये उठा के उसको नीचे फेंक देती है। तो ये सबसे ज़्यादा इसका डर है। फ़िलहाल तो अभी मैंने इसलिए कुछ नहीं रखा है।
तो मेरा अभी मेथी मैंने साफ़ कर ली है, जैसा कि अभी आप लोगों ने देखा होगा। और ये देखिए प्रीशु यहाँ पर कितना ज़्यादा चिल्ला रही है। और मैंने अभी मैं सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ तो इसको भी मैं बाहर नहीं छोड़ूंगी, इसको मैं अंदर सोफे पे बैठाऊंगी, क्योंकि ये बाहर ना क्या हुआ, what happened? <laughs> ये ना ऐसी मतलब चिल्लाती है और ये काफ़ी अपने आप ही खुश होती है। देखिए कितनी ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही है। क्यों चिल्ला रहे हो बेटू? तो चलिए मैं इसको भी अंदर लेके चलती हूँ और मुझे अभी सब्ज़ी बनानी है, तो चलिए फिर चलते हैं। चलो बेटा कम, तो चलो। तो ये देखिए मैं इसको ना अभी अंदर ले आई हूँ। सिट, बैठो, सिट डाउन, सिट प्रॉपरली। तो मैं अभी जाती हूँ सब्ज़ी बनाने के लिए। तो ये देखिए मैं दिखाती हूँ आपको बैक कैमरे से। तो मैं अभी आ गई हूँ किचन में। तो मैं अभी ना एक्चुअली ये नमकीन खा रही थी और मुझे ना ये वाली नमकीन बहुत ही ज़्यादा पसंद है। ये बेसन वाली जो मोटी वाली नमकीन होती है ना, तो ये देखिए कितनी सी अभी बची है, मैंने सारी ख़त्म कर दी। तो मैं रोज़ ही थोड़ा थोड़ा जब भी मुझे भूख लगती है मैं खाती हूँ। तो चलिए मैं आपको अभी दिखाती हूँ। देखिए ये मैंने यहाँ पर मेथी धो के रख दी है, इधर मैंने कढ़ाई रख दी है और इधर तो मेरा ये दूध गर्म हो गया है। तो अभी मैं फटाफट से पहले ये इसकी चॉपिंग कर लेती हूँ।
तो मैंने यहाँ पे चॉपिंग बोर्ड उतार लिया है और अब मैं अभी सब्ज़ी बनाऊंगी। और ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, मतलब ये सोफे से अपने आप उतर कर और सीधा मेरे पास आ रही है। प्रीशु नो, अभी ये डायरेक्ट सिर्फ किचन में आ रही है। ये देखिए ये किचन में आ गई है, ये देखिए। नो प्रीशु, चलिए मैं इसको देख लेती हूँ पहले। क्या हुआ बेटू? आ जाओ, मैं तो बाहर जा रही हूँ, आ जाओ जल्दी।
और ये देखिए कितनी स्पीड से मेरे पीछे पीछे चलते हुए आ रही है। अब वो मुझसे भी आगे निकल गई है और बालकनी की तरफ जा रही है। तो एक्चुअली मैंने ना यहाँ पर ये कुछ लहसुन वगैरह छील के रखा हुआ था, तो मैं यही लेने आई थी। बेटा चलो ना प्रिशु, हम्म ये देखिए ये देखिए ये देखिए। ये देखिए मेरे पीछे पीछे चलते हुए आ रही हूँ।
तो जब तक ना प्रीशु अच्छे से अभी खेल रही है, बिल्कुल भी रो नहीं रही है, क्योंकि उसके ना मूड के ऊपर डिपेंड करता है। अगर उसका मन होगा तो वो खेलेगी, अगर उसका मन नहीं होगा तो वो बार बार ना किचन में आएगी बार बार किचन का सामान मतलब इधर से उधर करेगी। कई बार डर होता है कि कुछ अपने ऊपर गिरा ना ले। और अभी ना मैं यहाँ पर जैसे लहसुन तो मैंने छील लिया था, थोड़ा प्याज वगैरह में मैं छील लेती हूँ फटाफट से, क्योंकि बीच में ना जैसे अभी वो खेल रही है, जैसे आपने देखा था अभी कि वो घूम रही थी, तो अभी वो फ़िलहाल पूरे घर में घूम रही है, कभी इस रूम में जाती है तो कभी बालकनी में जाती है, कभी किचन में आती है, तो अभी उसके मूड के ऊपर है। तो क्योंकि उसके पापा सो रहे हैं तो मैं फटाफट से ना सोच रही हूँ कि सब्जी बना लेती हूँ और आटा बना के रख देती हूँ, तो फिर ना बहुत ही ईजी हो जाएगा। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने सब कुछ छील के रख लिया है। अब मैं गैस ऑन करके फटाफट से पहले ना ये लहसुन और प्याज को मैं कट कर लूँगी, क्योंकि उसके बाद ना मेथी को कट करने में थोड़ा टाइम लगता है। और आलू भी मैं सोच रही हूँ कि एक दो डाल लेती हूँ, क्योंकि वैसे ना कई बार मैं सिंपल मेथी ही बना लेती हूँ, लेकिन प्रीशु थोड़ा थोड़ा कई बार ना खा लेती है, तो इसकी वजह से मैं आलू भी यूज़ कर लेती हूँ। क्योंकि वैसे आप लोग सोचेंगे कि खाली मेथी तो नहीं बनती है, आलू मेथी ही बनती है, बट मैं कई बार खाली ही बना लेती हूँ, मुझे वैसे भी सही लगता है खाने में। और क्योंकि मेथी ना कुछ लोगों को कड़वी लगती है, बट अगर आप इसे खुला थोड़ा सा बनाएंगे ना तो इसमें जो कड़वाहट होती है ना वो निकल जाती है। तो मैं तो इसको खुला ही बनाती हूँ हमेशा, कढ़ाई में ही बनती है वैसे तो, लेकिन उसको भी मैं ढकती नहीं हूँ, तो उसमें जो कड़वापन होता है ना तो वो चला जाता है। तो अभी फ़िलहाल देखिए मैं फटाफट से ना यहाँ पे ये मैंने छोटे-छोटे दो तीन आलू ले लिए हैं, क्योंकि आलू मुझे भी सही लगता है खाने में, और प्रीशु भी कभी-कभी अगर हमारे साथ ना, हम जब भी खाते हैं तो वो हमेशा खाने के लिए ना उसका मन रहता है, तो हम सोचते हैं कि उसको अगर आलू डालेंगे तो उसको थोड़ा-थोड़ा खिला दें। और ये सब जो सब्जी होती है ना, पत्ते वाली सब्जी, जितनी भी आप हरे पत्ते वाली सब्जियां बनाओगे तो ये इतनी जल्दी बन जाती है, मतलब इसको बिल्कुल भी बनने में टाइम नहीं लगता। लेकिन सबसे ज़्यादा जो झंझट होता है ना इसको धोने में, साफ़ करने में, तो ये सबसे ज़्यादा इसमें टाइम कंज्यूमिंग होता है। और मतलब इतना ज़्यादा टाइम लग जाता है ना कि आप समझ सकते हैं कि सबसे ज़्यादा तो मेथी तो फिर भी साफ़ होती है, लेकिन जो एक बथुआ होता है ना उसके कई बार ना मैं उसको दाल में डाल के या उसके पराठे बना लेती हूँ, या कई बार मैं बथुए की रोटी ही बना लेती हूँ, तो वो सबसे ज़्यादा गंदगी उसमें मिट्टी लगी होती है, तो उसमें तो और ज़्यादा टाइम लगता है साफ़ करने में। और अभी देखिए मैं ना एक्चुअली मेरे पास काटने के लिए जो दरात बोलते हैं वो है मेरे पास, लेकिन मुझे उससे ना काटना नहीं आता है, तो मैं फटाफट से ना ये चक्कू से ही मैं मतलब काट लेती हूँ। और मेरे पास ये बड़ा वाला जो नाइफ़ है तो इससे ना बहुत ईजिली कट जाता है। तो देखिए कितनी स्पीड से फटाफट मैं क्या करती हूँ ना, सबसे पहले लहसुन प्याज को अच्छे से भून करके उसमें आलू डाल देती हूँ। तो जब तक वो फ्राई होता रहता है तो मैं क्या करती हूँ, धीरे धीरे ना चॉप कर करके मेथी को उसमें डालती रहती हूँ। तो इससे क्या होता है कि मतलब ये मैं नहीं करती कि फटाफट से पहले मैं उसको कट करके रखूँ और फिर मैं बनाऊँ, तो उसमें ना टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लग जाता है। तो मैं अभी यहाँ किचन में जब तक रहूँगी, और ये देखिए ना मेरे पैरों के पास में प्रीशु आ गई थी, तो वो बार बार ना नीचे से कुछ भी सामान उठा रही थी या मुझे बार बार पैरों में मतलब टच कर रही थी, तो मैं उसको बार बार मना भी कर रही थी, क्योंकि मैं यहाँ से अभी अगर इसको लेके बाहर चली जाऊँगी तो फिर मेरा ये सब्जी बीच में ही अटक जाएगी।
तो मैंने सोचा कि इसको बीच में रोकने से अच्छा है कि इसको जो कर रही है करने देती हूँ और फटाफट से ना, क्योंकि मैं मेथी को कट करने में ऐसा तो नहीं है कि एकदम से कट जाती है, थोड़ा टाइम भी लगता है। तो ये देखिए फटाफट से ना मैंने अपना काम ख़त्म किया और प्रीशु को ना मैंने कैसे ना कैसे करके अभी किचन में अपने साथ ही मैं रख रही हूँ, क्योंकि इसको ना मैं बात भी कर रही थी। कई बार क्या होता है ये बालकनी में चली जाती है और वैसे तो मैं बालकनी का गेट बंद करके आई थी, बट कई बार क्या होता है ना ये वहाँ जाके कुछ भी सामान उठा लेती है, कई बार अपने ऊपर गिरा भी लेती है। तो फिर मैं इसको ना अभी बात बात करके इसको कैसे भी करके मैंने किचन में ही नीचे रोका हुआ था। कई बार मैं कुछ कुछ ना किचन का ही सामान उठा के इसको दे देती हूँ जो थोड़ा नया नया इसको लगता है खेलने में, तो इसको लगता है एकदम से कुछ नया मुझे दे दिया, तो ये दो चार मिनट तो उसमें बिजी हो ही जाती है। जब ये उससे बोर हो जाती है तो फिर मैं उसको लेके इसको कोई दूसरा सामान दे देती हूँ। इसको आप कुछ भी सामान दे दोगे ना किचन का, और कई बार मैं इसको डब्बा दे देती हूँ कोई भी चीनी का, चाय पत्ती का, या कोई भी इसको मतलब स्पून दे देती हूँ, वुडन स्पून या कुछ भी मतलब ऐसा जिससे इसको चोट वगैरह ना लगे। तो ये आराम से दो तीन मिनट तो इसकी ईजिली उसमें निकल जाते हैं। लेकिन ये दो एक दो मिनट बाद ना, ये ज़्यादा से ज़्यादा दो तीन मिनट बाद ये उससे बोर हो जाती है, उसको फेंक देती है, फिर ये अगेन रोना शुरू कर देती है। तो देखिए अभी तो फ़िलहाल मेरी सब्जी मैंने रख दी है और अब मुझे इतना टेंशन नहीं है, क्योंकि बस फटाफट से मुझे ना आटे को मिक्स करके रखना है। उससे क्या होगा कि एकदम मेरा सारा जो आ, मतलब बर्डन है वो एकदम से कम हो जाएगा। अगर आपका सब्जी बनी हुई होती है और आटा आपका लगा हुआ होता है तो फिर आपको टेंशन नहीं रहती है कि फटाफट से जब भी आपको चपाती बनानी होगी तो आप बना लोगे ईज़िली। तो अभी ना यहाँ पर मैं ये वाला जो आटा बनाने वाला जो एक छोटा सा छोटा सा सेटअप आप इसको बोल सकते हैं, तो ये ऑनलाइन मैंने मीशो से परचेज़ किया था। इसके बारे में मैं डिटेल में आपको हाँ बताऊंगी किसी अलग व्लॉग में। तो ये ना बहुत ही मतलब ईजी है, इसमें मैंने अब बताया भी होगा अपने किसी व्लॉग में कि इसको बस फटाफट से आटे के अंदर ना आप सिर्फ पानी ऐड करो, इसको आप सिंपली आप देख सकते हो मेरा हाथ भी गंदा नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है, और मैं इसको मिक्स करके अच्छे से रख दूंगी। ये देखिए कितने अच्छे से ये मिक्स हो गया। और अभी ना मतलब प्रीशु खेल रही थी तो मैंने सोचा कि मैं इसको फटाफट से ना निकाल भी देती हूँ, क्योंकि अभी जैसे मैंने आटे को मिक्स तो कर लिया है, लेकिन अभी मुझे क्या करना है कि इसको ना इकट्ठा कर लेना है। तो मैं देखिए अभी ना फटाफट से मतलब ये इतना जल्दी स्पीड से बन जाता है, तो इसलिए हमेशा मैं आटा इसी बनाती हूँ। ये देखिए बस मुझे इसको इकट्ठा करना है और मेरा आटा एकदम रेडी है। तो यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा बस पानी लगा के अभी रख दूँगी। तो यहाँ पर ना मुझे लग रहा था कि मैंने आटे को ठीक से मतलब अभी नहीं मिक्स किया है, तो मैंने इसको कुछ सेकंड हाथ से मतलब ऐसे नीट कर दिया है। तो यहाँ पर ना अगर मैं जैसे आटे को अभी ऐसे मैंने अच्छे से गूँथ के रख दिया है, तो अगर इसको हम थोड़ा सा रेस्ट होने के लिए आटे को रखेंगे ना तो इससे क्या होता है कि रोटियां ना बहुत ही फूली फूली आती है और बहुत ही अच्छी आती है। और मेरा जो ये वाला आटा है ना ये थोड़ा मल्टीग्रेन है, तो इसकी रोटियां ना थोड़ी टूटती ज़्यादा हैं, क्योंकि मैंने इसमें गेहूं का बहुत कम यूज़ किया है और इसमें जो और टाइप के जो मोटे अनाज होते हैं वो थोड़े ज़्यादा हैं। तो देखिए सब्जी बन गई है, तो मैं प्रीशु को देखने जाती हूँ कि वो अभी क्या कर रही। चलिए चलते हैं। तो ये देखिए प्रीशु यहाँ पर क्या कर रही है, ये अपने पापा के साथ अभी खेल रही है और अपने आप भी खुश हो रही है। ये देखिए।
और यहाँ पर ना मतलब अगर ये कोई चीज़ करने लगती है ना तो फिर उसको बार बार करती है, ये अपने पापा को किस दे रही है। और क्या होता है ना मतलब ये अभी ना सिर्फ पापा बोलती है, इसके अलावा अभी तक ये कोई दूसरा वर्ड इसने अभी तक नहीं बोला है। और ये मतलब पूरा दिन सिर्फ एक ही वर्ड बोलती है और बार बार मतलब जैसे रट नहीं लगाते हैं तो ये उसी का, इसको कुछ भी बोलोगे तो सिर्फ ये पापा बोलेगी। अगर आप इसको कुछ बुलवाने की कोशिश भी करोगे ना तो ये कुछ और अदर वर्ड नहीं बोलती है, सिर्फ पापा ही बोलती है। और कई बार तो ये अलग अलग स्टाइल से भी बोलती है। तो यहाँ पर ना अभी ये एक्चुअली सो के उठी थी तो ये काफ़ी ना अभी अभी मस्ती के मूड में है, आप देख सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल तो थोड़ा सा मैंने इसको अपने वीडियो में अभी ले लिया है। तो अभी देखिए ये एकदम से मतलब अभी कितना खुश है। तो जब तक प्रीशु अभी अपने पापा के साथ है, क्योंकि अभी वो सो के उठ गए हैं जैसे कि आप लोगों ने अभी देखा, तो अभी जब तक मैंने खाना तो बना ही लिया है, तो बस अभी मुझे गरम-गरम चपातियाँ बनानी हैं। तो फिर मुझे याद आया कि मुझे ना अभी पौधों में पानी डालना था और मैंने अभी थोड़ी गर्मी आ गई है तो उनको डेली मतलब पानी देना ही पड़ता है। तो ये देखिए ये मैंने एक कैन मंगाया था और ये मैंने मीशो से ही मंगाया था। तो इसके बारे में मैं बताऊंगी किसी अलग व्लॉग में, जो ये मैंने मीशो से ना काफ़ी सारी शॉपिंग की है तो वो मैं दिखाऊंगी। तो इसमें एक अच्छी चीज़ है और एक अच्छी चीज़ नहीं भी है, तो आप इसको मंगाएं या नहीं ये मैं बताऊंगी। तो ये वैसे तो अच्छा है, लेकिन चलिए मैं डिटेल में बाद में बताऊंगी। तो मेरा आज का ये व्लॉग यहीं तक था। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank.